अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके डिफरेंट डाउट्स जो कि आपके बहुत ज़्यादा क्यूरीज आ रही हैं रिगार्डिंग कि पासिंग मार्क्स क्या रहेंगे, रिजल्ट कब आएगा और इनका आफ्टर क्वालिफाइंग CBT हमारा सर्टिफिकेट कहाँ से डाउनलोड होगा, कट ऑफ आएगा, क्या होगा, पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा इंक्लूडिंग आपका सिलेक्शन प्रोसेस। तो ये सारा प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं इसकी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा सो that in future जो भी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स आती हैं उनका जो नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो DAV staff recruitment 2024 transparent and quality assured recruitment, इस बार जो DAV schools all over India ने ये स्टार्ट किया है। पहले ये सिर्फ साउथ साइड होता था, West Bengal, Odisha, then MP etcetera, लेकिन इस बार ये ऑल ओवर इंडिया में ये इन्होंने लॉन्च कर दिया पूरा प्रोसेस। तो इसमें सबसे पहले अगर हम बात करें सिलेबस वगैरह की, वो मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड करके रखा अपने यूट्यूब चैनल पर, यहाँ मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। ये जो एग्ज़ाम हो रहे हैं उनका मैं सबसे पहले लेवल आपके साथ शेयर कर देता हूँ। एनटीटी का लेवल यहाँ पर मैंने शेयर नहीं किया, टफ था। पीआरटी का लेवल ऑल ओवर ईजी था up to class eighth. TGT moderate था और पीजीटी का वेरी हार्ड था, टफेस्ट एग्जाम था। Because PRT जो टीच करते हैं, टीजीटी टीच करते हैं, जो भी सब्जेक्ट है आपका, English, Hindi, math, science, social science, computers, तो आपका सब्जेक्ट वो ईजी है। लेकिन पीजीटी अगर आप नहीं टीच करते तो फिर आपके लिए ये एग्ज़ाम टफ रहेगा। पीजीटी लेवल के जो क्वेश्चन थे वो आपको नेट बेस्ड, सी टेट बेस्ड थे, लेकिन एग्ज़ाम काफ़ी अच्छे सेट किए गए हैं। जो भी एक्सपर्ट टीम है बहुत अच्छे से एग्ज़ाम्स को सेट वगैरह किया गया। जो मैंने भी एग्ज़ाम दिए हैं, काफ़ी नॉलेज आपकी चेक करें, ये नहीं कि एक ही टॉपिक में आपको चेक करेंगे, ऑल ओवर ऑल नॉलेज आपकी जो भी सब्जेक्टिव आपकी चेक करेंगे। पेपर वन तो कॉमन है, वो मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड करके रखा है, वो आप देख सकते हैं। तो ये तो थे आपके एग्जाम। सिलेबस वगैरह क्या रहेगा, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके ऐसी पीडीएफ्स वगैरह फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं और को, कोई भी ऑनलाइन हेल्प चाहिए आप फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। इस पेपर में इस बार नेगेटिव मार्किंग नहीं है, पहले जो एग्जाम अदर स्टेट में होते थे उसमें थी। रिजल्ट मोड आपका ऑनलाइन आएगा, इसमें कोई भी कट ऑफ नहीं होगी। जो भी आपका पोर्टल है, पोर्टल में जो मैंने आपके सामने ये शेयर किया, इसमें आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसमें क्वालिफाइड या नॉट क्वालिफाइड आ जाएगा, इंक्लूडिंग जो बच्चे क्वालिफाइड होंगे उनका जो PEC सर्टिफिकेट है उसका लिंक इनेबल हो जाएगा, वहाँ से अपना PEC सर्टिफिकेट है जो प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड उसको डाउनलोड कर लेंगे। और बाद का क्या प्रोसेस है मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे इंपॉर्टेंट है रिजल्ट डेट कब आएगी, रिजल्ट कब होगा। देखिए हुआ क्या, ये जो डीएवी की स्टाफ रिक्रूटमेंट चल रही है इसमें काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपना एग्ज़ाम सेंटर चूज़ नहीं किया। अब हुआ क्या, जिन्होंने एग्ज़ाम सेंटर नहीं चूज़ किया तो प्रॉब्लम आ गई, फ़ीस पे की थी, अब फ़ीस पे की है तो बाद में ऑब्जेक्शन होना था कि हमने फ़ीस पे की लेकिन हमारा एग्ज़ाम लिया नहीं। तो बैकएंड टीम ने क्या किया, जिन्होंने फ़ीस पे नहीं की थी तो उनके लिए एक नया नोटिस इशू कर दिया वेबसाइट पर, जिन्होंने सेंटर सिलेक्शन नहीं किया ये डेट्स को अपना सेंटर सिलेक्शन अपडेट कर दें, और उनका जो एग्ज़ाम है आफ्टर ट्वेंटी टू होगा। ट्वेंटी फर्स्ट को आपका लास्ट एग्ज़ाम है CBT का। तो अभी जो मेरे पास सेंटर लिस्ट आई है उसमें जो ट्वेंटी सेवन को जो मैंने अभी एडमिट कार्ड डाउनलोड किया लेटेस्ट, उसमें ट्वेंटी सेवन डेट आई है, ट्वेंटी सेवन ऑफ मार्च। तो आपका जो रिजल्ट एज्यूम डेट है वो अप्रैल फर्स्ट वीक रहेगी, और इनका रिजल्ट बहुत जल्दी आ जाएगा बिकॉज रिजल्ट तो आपका साथ के साथ ही बन गया है, बस बैकएंड टीम ने वो डिस्प्ले करना है ऑन ऑफिशियल वेबसाइट जो डीएवी रिक्रूटमेंट की है, जब भी उनको वहाँ से परमिशंस मिलेंगी। ये तो हो गया आपका CBT का प्रोसेस। लेकिन आफ्टर CBT क्या होगा, process about qualifying CBT। After यहाँ लिखना था, अबाउट लिख दिया मैंने। सबसे पहले आपने PEC सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है, उस पर कोई क्यूआर कोड होगा वो डिफरेंट स्कूल्स के पास ऑटोमेटिक पहुंच जाएगा। वैसे अगर नहीं पहुंचा तो जो भी सर्टिफिकेट आपका होगा उसको आप डाउनलोड कर लेंगे। फिर डिफरेंट स्कूल्स रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट निकालेंगे न्यूज़पेपर्स में, ज़्यादा ट्रिब्यून में आती है, बाकी जो भी लोकल न्यूज़पेपर है उसमें बहुत रेयर आती है। फिलहाल आप जो भी होगा उनके official website, social media website देखते रहना, जैसे फेसबुक पेज हो गया, इंस्टाग्राम पेज हो गया, ऑफिशियल वेबसाइट होगी, उन पर आप चेक कर लेना जो भी आपके नियर बाय नियर स्कूल्स वगैरह हैं। उसके बाद इनका ऑफलाइन फॉर्म फिल होगा जिसमें जो भी आपके टेस्टिमोनियल्स हैं वो आपके अटैच होंगे, इंक्लूडिंग जो भी आप पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो होगा according to your PEC. For example किसी बच्चे ने टीजीटी का क्वालिफाई किया इन साइंस में, तो वहाँ पोस्ट टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहा है, तो उसके लिए वो वहाँ पर वो PEC सर्टिफिकेट का जो प्रिंट आउट है वो अटैच कर देगा, सो डैट जो वहाँ पर एडमिन डिपार्टमेंट है वो आपको सर्टिफिकेट को चेक कर सके कि वो वैलिड है या नहीं है। वैसे वैलिड ही होगा। नेक्स्ट मोड इनका बाद में क्या होगा, process after CBT offline form fill होगा, फिर एक डेट आपको चूज़ की जाएगी, आपको मेल आएगा और कॉल आएगा जिस भी स्कूल में आपने अप्लाई किया है, तो दिस डेट को आपका Interview है और Demo है। फिर वहाँ पर एक्सपर्ट टीम बैठेगी जिसमें डिफरेंट प्रिंसिपल्स होंगे, आरओज होंगे, जो भी उनका पैनल होता है वो बैठेगा, इंक्लूडिंग सब्जेक्ट एक्सपर्ट। आपसे क्वेश्चनिंग वगैरह की जाएगी, तो वो क्वेश्चनिंग वगैरह जो भी आपकी जैसी भी रहेगी उसके बेस पर आपको सिलेक्शन कॉल आएगा कि हाँ जी आप दिस इस पोस्ट के लिए आपने दिस स्कूल में अप्लाई किया था, तो आपका ये जो इसमें पोस्ट के लिए आप चूज़ कर लिए गए हैं, तो आपने इस डे से ज्वाइन करना है। तो उसके बाद आपका Demo होगा। Demo का यहाँ साथ के साथ भी Demo ले सकते हैं, जो वहाँ पर पैनल होगा या आपको बाद में भी टाइम दिया जा सकता है कि इस दिन आपका Demo होगा, या पहले भी दिया जा सकता है। Demo का भी क्लियर नहीं है। जो अदर स्कूल से उसमें तो Demo पहले लिया जाता था, लेकिन इस बार ये नया एडअप ऑप्शन हुआ है। तो जो भी एक्सपर्ट टीम होगी, पैनल होगा, वो आपको सब कुछ बता देगा वहाँ पर। उसके बाद आपकी सिनॉप्सिस के अकॉर्डिंग बनेगी, लिस्ट बनेगी जो भी कैंडिडेट्स वहाँ सेलेक्टेड हुए हैं। फिर हमको बाय कॉल बताया जाएगा कि you are selected for this post. और उसके बाद जो बच्चे नहीं सेलेक्ट हुए उनको वेटिंग लिस्ट में रख दिया जाएगा। अब देखिए, जिस बच्चे ने CBT क्वालिफाई करना है तो उसको उसके अकॉर्डिंग अगर पेमेंट नहीं मिली तो कॉमन सी बात है वो ज्वाइन नहीं करेगा। तो वेटिंग लिस्ट में जो बच्चे होंगे फिर उनको बुलाया जाएगा। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको मैं चीज़ बता दूँ, जो ऑल ओवर डीएवी स्कूल्स में टीचर जॉब करते हैं, साथ के साथ Interview ज़रूर दीजिए, बिकॉज ऐसा होता है कि डीएवी का सेशन फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होगा, ऑल ओवर इंडिया में इससे ही स्टार्ट होता है। तो अगर आपका by chance, for God sake, मैं नहीं चाहता किसी का ऐसा हो, बट मेरे according all D DAVians are best, तो अगर बाई चांस किसी का नहीं क्वालिफाई हुआ तो उसको आ, नहीं रखा जाएगा, बिकॉज CBT जो क्वालिफाई करेगा वही डीएवी में जॉब करेगा। बाकी जो फर्दर प्रोसेस है वो मैं आपको अदर मोड पर बता दूंगा। तो बाकी स्कूल्स में भी Interview देते रहिए। बाकी जो भी आपके स्कूल से रिलीविंग टाइम है आपको रिलीव कर दिया जाएगा। फ्रेशर्स वगैरह जो भी हैं वो भी देख लें और उसके अकॉर्डिंग अदर पोस्टों के लिए भी ज़रूर अप्लाई करें, Interview देते रहिए, बिकॉज सेशन के स्टार्टिंग में आपको पता है पोस्टें निकलती हैं, एक बार पोस्ट फिल होगी तो फिर आपको नेक्स्ट ईयर ही अप्लाई करने का मौका मिलेगा। हाँ, वो अलग बात है अगर किसी कैंडिडेट ने बाई चांस ज्वाइन नहीं किया तो अगर आप वेटिंग लिस्ट में हुए देन आपका कॉल आएगा, अदरवाइज ट्राई नेक्स्ट ईयर। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपके सामने शेयर की हैं। तो इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने में बहुत टाइम लगा है, तो आई रिक्वेस्ट ये ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा। सारी इन्फॉर्मेशन जेन्युइन है। Do your hard work for your CBTs, preparation करिए, डिफरेंट बुक्स फॉलो करिए। बुक्स एनसीईआरटी पर मत बैठे रहना, एनसीईआरटी से कुछ नहीं आता। मैं आपको सिंपल सी बात बता दूं, एनसीईआरटी का जस्ट नाम है, आएगा आएगा, लेकिन एनसीईआरटी से पीजीटी लेवल का कुछ नहीं आता, जस्ट पॉइंट फाइव नंबर का भी नहीं आया। टीजीटी पीआरटी का आ जाता है, वे तो वैसे भी बेसिक्स नॉलेज होती है, उसमें जो टीचर टीच करते हैं उनको पता है, बट पीजीटी का लेवल बहुत टफ था। और वहाँ पर आपको CBT में कोई प्रॉब्लम आ रही है, वहाँ पर इन्विजिलेटर्स हैं, उनसे डिस्कस करिए, नहीं तो कोई भी सिस्टम में प्रॉब्लम आई तो CBT आपका डिस्क्वालीफाई भी हो सकता है due to technical reason. So I request you, CBT दे रहे हैं तो जो मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं ज़रूर आप बताइए। जो भी वहाँ पर ड्यूटी होती है टेक्निकल टीम से बात करेगी, उसी टाइम आपका जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट किया जाएगा। सो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा and also follow us on Telegram for future updates. So thank you friends watching this video and for your valuable time.